हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ video editing के के बारे में कि कैसे आप मोबाइल से video editing अपनी कर सकते हैं और उस पर काम कर सकते हैं। यानी कि छोटे मोटे जो प्रोजेक्ट होते हैं आप video editing अपने मोबाइल से ही करके अपलोड कर सकते हैं इंस्टाग्राम रील पे या रील्स पे। तो आइए जानते हैं। ये मेरा मोबाइल है और ये मैं अब इसको अनलॉक कर देता हूँ। जैसे अनलॉक करने के बाद आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपना एक वीएन मैं एग्जिट कर दिया पहले, दोबारा मैं वीएन ऑन कर रहा हूँ। ये कुछ नहीं, ये आपको फ्री में मिल जाएगा, आप चाहते हैं तो परचेज कर सकते हैं प्ले स्टोर से या वैसे ही नॉर्मल अगर आपने ज़्यादा इफेक्ट लेने हैं तो। यहाँ पे ये प्लस का साइन जो है, ये वाला जो साइन है आपका, ये वाला जो साइन है प्लस का, इस प्लस के साइन पे आप जाएंगे, न्यू प्रोजेक्ट करना है आपने, यहाँ पे आ गया आपका न्यू, यहाँ पे क्लिक करेंगे आप। क्लिक करने के बाद आप ये देख सकते हैं कि आपसे प्रोजेक्ट पूछेगा अलग-अलग, यानी कि जो भी आपकी footage हैं, फ़ोटो हैं, जैसे कि जैसे कि कुछ फ़ोटोग्राफ है मेरे पास में, तो मैं इनको इस पे डाल देता हूँ। ये हो गया, ये हो गया, हाँ ये हो गया और आपका ये हो गया, इस टाइप से। यहाँ पे मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। ये देखिए मैंने नेक्स्ट कर दिया है। अब ये थोड़ा टाइम लेगा इसमें ऑन होने में। अब ये आप देख सकते हैं कि ये आपका अलग-अलग फ़ोटोग्राफ्स आ गए हैं ये, ठीक है। अब सपोज कीजिए आपने इसमें ऑडियो ऐड करनी है तो आप ऑडियो ऐड कर सकते हैं इसमें। अब मैं एक इफ़ेक्ट ऐड कर रहा हूँ, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाले जो एफ एक्स इफ़ेक्ट है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो जैसे मैं क्लिक करता हूँ एफ एक्स पे, तो ये आप मेरे को पहला इफ़ेक्ट लगाना है ये वाला। सपोज कीजिए ये मैंने क्लिक किया इस पर, तो आप देख सकते हैं ये आप प्ले करेंगे, ये आपकी फ़ोटो ऐसे आ गई। अब ये आपसे पूछ रहा है अप्लाई टू ऑल, यानी कि अप्लाई टू ऑल पे अगर आप क्लिक करते हैं तो अप्लाई टू ऑल करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे अप्लाई टू ऑल का एक बटन आया हुआ है नीचे, ये वाला पॉइंट जो है, ये वाला आपका बटन है अप्लाई टू ऑल का, तो इस पर आपने क्लिक करना है अप्लाई टू ऑल, है ना। तो ये सारा इफेक्ट आपका इसी पे ही आ जाएगा, ये वाला। ये देखिए ये प्ले कर दिया मैंने, दूसरे पे अब आ गया ये आपका, ठीक है, थर्ड पे आ गया आपका और ये फोर्थ पे आ गया। यहाँ पे आने के बाद आपके पास में क्या होता है, ये एक ऑप्शन आ जाता है इनपुट टाइटल का। इसको चाहें तो आप यहाँ से नीचे आपका डिलीट का ऑप्शन है, डिलीट पे जाके क्लिक कर सकते हैं, यानी कि डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद सपोज कीजिए आप इसको एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, तो ये आपके पास में तीन तरह टाइप के ऑप्शन होते हैं इसमें।
ये दोबारा मैं इसको ओपन कर लेता हूँ एक बार, ठीक है। ये आपका कॉर्नर पर जो साइन है, ये वाला जो साइन है, ये, ये पॉइंट जो होता है, इससे आपने एक्सपोर्ट करना है। ये देखिए ये एक्सपोर्ट आपका इस टाइप से मांगे, ये अभी आपको 720 बाई तीस बाई फ्रेम का जा रहा है। यहाँ से अगर आप एक्सपोर्ट बैक कर देता हूँ मैं यहाँ से, और इसको मैं बैक कर रहा हूँ। ये पूछ रहा है आपसे, आपको ओरिजिनल साइज चाहिए या नाइन बाई सिक्सटीन रेशो में चाहिए या मोबाइल TikTok के टाइप से चाहिए, तो अलग-अलग, या इंस्टाग्राम के लिए चाहिए, तो आप कोई भी साइज़ में इसको ले सकते हैं। ये मैंने ये ले लिया है इंस्टाग्राम का साइज़, ठीक है। अब आप ये देख सकते हैं, ये आपकी ये इमेज होगी। सपोज करो आपकी ये इमेज थोड़ा सा गणेश जी के ऊपर आ रही है, आपने इस पर क्लिक करना है और गणेश जी को नीचे ले आना है ऐसे, ठीक है। आगे हम जाते हैं, यहाँ पे जैसे सुप्रभात है हमारा, इसको भी हम क्लिक करेंगे इस पॉइंट पे नीचे, ठीक है। क्लिक करना है आपने और इसको उठाना है अपना और नीचे ले आना है। ये ऐड आ गया बीच में, ठीक है। इसको हमने ऐसे ले आना है, ठीक है। उसके बाद में आपका ये वाला प्रोजेक्ट आ जाता है, इस पर क्लिक करना है आपने, और अगर ये इमेज छोटी है आपकी तो क्लिक कीजिए और इसको नीचे ले आइए, ठीक है। तो इस तरह करके अब मैं इसको एक्सपोर्ट कर रहा हूँ। ये देखिए ये एक्सपोर्ट होने वाला है, ये मैंने एक्सपोर्ट कर दिया इसको। दो मिनट लेगा खाली एक्सपोर्ट करने के। उसके बाद में आप इसकी पूरी एक मूवी बन के तैयार हो जाएगी। अब आप चाहें तो यहाँ से इसको जो ना facebook पे, YouTube पे, इंस्टाग्राम पे भी अपलोड कर सकते हैं, बट इसको करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि आप मैनुअली ही इसको वो कीजिए। अब हम जाते हैं गैलरी में, ये हमारी गैलरी आ गई, ये वाली ये। अब देख लीजिए ये रिसेंटली एक 12 सेकंड का आपका शॉर्ट तैयार हो गया है। ये आ गया सेकंड, थर्ड और आपका फोर्थ। तो नेक्स्ट टाइम मैं आपको बताऊंगा कि जो ना इसमें हम ऑडियो कैसे लगा सकते हैं, यानी कि अगर म्यूजिक लगाना हो तो इसमें कैसे म्यूजिक लगाएं। तो please keep watching my tutorial on the YouTube channel.